पिछले कुछ हफ्तों से श्रीलंका में अक्सर और ऑलमोस्ट हर दिन प्रोटेस्ट हो रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं इस सरकार की आर्थिक नीतियों के खिलाफ, सरकार के खिलाफ, क्योंकि ये देश बहुत ही आर्थिक संकट से गुजर रहा है। और आज सुबह ही सरकार ने यहाँ पर एक स्टेट ऑफ Emergency इम्पोज किया है, जिसके अंतर्गत आ, पुलिस को पावर्स हैं कि वो बिना किसी वारंट के लोगों को अरेस्ट कर सकते हैं अगर उन्हें ऐसा लगता है कि यहाँ का पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो सकता है। और उसी के ही अंतर आ, उसी के ही अंतर्गत सरकार ने छत्तीस घंटों का कर्फ्यू लागू किया है, जो आज शाम छह बजे से सोमवार सुबह छह बजे तक लागू रहेगा। और उसका सीधा असर आपको इस तरह के डिपार्टमेंटल स्टोर पर दिख रहा है। लोगों ने यहाँ पर पैनिक बाइंग शुरू कर दी है, because Sri Lanka में कर्फ्यू के दौरान लोगों को ये नहीं पता है कि इस तरह के डिपार्टमेंटल स्टोर खुले रहेंगे या नहीं खुले रहेंगे। देख सकते हैं आप, बहुत तरह आ, हर तरह की सब्जी भाजी, खासकर जो पेरिशेबल आइटम्स हैं वो लोग खरीद चुके हैं। यहाँ पर काफ़ी भीड़ थी, अब पुलिस आ गई है, इस वजह से नए लोगों को यहाँ अंदर नहीं घुसने दिया जा रहा है, बट काफ़ी भीड़ है, काफ़ी लाइन है, लोग हर तरह की चीज़ें खरीद रहे हैं जिसकी ज़रूरत उन्हें अगले छत्तीस घंटे में पड़ सकती है और शायद दुकानें खुली ना हो यहाँ पर। श्रीलंका ने श्रीलंका की सरकार ने ये जो छत्तीस घंटों का कर्फ्यू लागू किया है, इसके पीछे की वजह एक्टिविस्ट कहते हैं कि जिस तरह के प्रोटेस्ट और डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं उनको रोकने के लिए किया गया है। आज शाम को भी कुछ प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए गए थे और कल संडे को यहाँ अप्रैल तीन तारीख को यहाँ पर काफ़ी सारे बड़े पैमाने पे पूरे देश भर में प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए गए थे सोशल मीडिया की तरफ से। सोशल मीडिया पर सिटीजन्स, जो नॉर्मल नागरिक है, जनता है यहाँ की, उसने, सिविल सोसाइटी ने, जर्नलिस्ट ने, सबने मिलकर एक आ, गुहार लगाई थी कि प्रोटेस्ट किया जाएगा, बट उस प्रोटेस्ट को रोकने के लिए सरकार ने छत्तीस घंटों का कर्फ्यू लागू कर दिया है, जिसमें कुछ इसेंशियल सुविधाएं चालू रहेंगी, कुछ बसें, कुछ ट्रेन्स चालू रहेंगे, पर रात के ट्रेन सर्विसेज बंद कर दिए गए हैं और बहुत तरह की और दुकानें भी बंद कर दी गई हैं। और जिस तरह की भीड़ आपको ये डिपार्टमेंटल स्टोर में दिख रही है, यहाँ लोग रोज़मर्रा की चीज़ खरीदते हैं और यहाँ पर एक पैनिक दिख रहा है। लोग जिस तरह से यहाँ पे शॉपिंग कर रहे हैं, इन्हें डर है कि अगले छत्तीस घंटों में शायद आ, और और ये भी हो सकता है, डर ये भी है लोगों में कि शायद ये कर्फ्यू छत्तीस घंटे से आगे बढ़कर ज़्यादा भी हो सकता है। याद करिए, जस्ट जस्ट दो दिन पहले ही आ, गुरुवार को जिस तरह के वायलेंट प्रोटेस्ट हुए थे प्रेसिडेंट के घर के बाहर में, उसके बाद से यहाँ का माहौल, श्रीलंका का माहौल काफ़ी बदल गया है। आ, शुक्र गुरुवार की रात को जो प्रोटेस्ट हुए थे उसमें करीब तिरपन लोग घायल हुए थे, जिसमें पुलिस फोर्सेस और आ, आ, जनता, नागरिक दोनों शामिल थे। जो प्रोटेस्ट कर रहे थे वो भी शामिल थे। आ, बहुत thirty nine million Sri Lankan rupees के हिसाब से अगर बात करें उतना पब्लिक प्रॉपर्टी डैमेज हुआ था। और उसके बाद से श्रीलंका का माहौल जो है वो थोड़ा गंभीर हो गया है। आ, और जिस तरह से सरकार क्रैकडाउन कर रही है एक्टिविस्ट्स पर, ऑलरेडी रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि जो सोशल मीडिया पर सरकार के खिलाफ लिखते हैं और कहते हैं उन लोगों पर सरकार ने अपनी नज़र कड़ी कर ली है और उन्हें उनमें से कुछ लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है पूछताछ के लिए। और ये सब जो स्टेट ऑफ Emergency लागू किया गया है इसके अंतर्गत हो रहा है, क्योंकि पुलिस के पास ये पावर्स हैं कि वो बिना वारंट के अरेस्ट कर सकते हैं। और एक आखिरी नज़ारा यहाँ का, ये श्रीलंका की जनता है, नागरिक है, जो अब बहुत ही अनसर्टन है कि अगले छत्तीस घंटों के बाद भी ये लॉक, ये कर्फ्यू जारी रहेगा या नहीं। बीबीसी न्यूज़ के लिए अर्चना शुक्ला, कोलंबो, श्रीलंका से।